ख़े मैं ऐसे को रहते हैं और क्योश्त कियो ब्हुत की तक अभी तक मतलब 6 में टरीक लोगों ने प्रसेंटेज कितने लोगों को पता है कितने लोगों का नहीं है हाँ लिंक बंद होगी होगी छेवच की दुसमिट पे मैं लिंक बंद क्लोज कर देता हूं तो पहले मैं छेवच तक ही रखता था तो आदा गंटे इनफ है में रिखाल से 30 मिट के अंदर ही करना है इतने कोश्चन आपको एक कोश्चन को एक मिट से जादा नहीं देना ठीक ह सता होना चाहिए जालो टेस्ट का टाइम ठीक नहीं है चलो टेस्ट का टाइमार तक्राने क्रने वाले हैं दो दिन वर नाई mock josClub dort तो एक बेच और रख लेंगे अधरवाइस ड्यूटी का बड़ा इसू आ रहा है नाइट में तो रेगुलर ने नाइट मिल जाती है दिन में रेगुलर डे नहीं मिलती तो देखते हैं अपन कॉसेस कर रहे हैं अभी भी चलो तो वन वाई वन में एक कोस्टन लेता हूं डिस बार बहुत ज्यादा मोस्ट मोस्ट इंपोटेंट कोश्चन है कि ABO ब्लट गुप जो है इसकी खोज किस ने की यहां पर जो आप्सन थे वही आप लोगों ने बड़ा अच्छा रिस्पॉंस दिया इसमें से 30 में से 26 लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया जिन लोगों न और आपन ईडिनर को जोड़ दें तो इन दोने इनों मिलके जो खोज की थी वह ब्लट गुप इसके अलाबा होते तो फिर बहत सारे हैं रूट ने निए लेंट इनों ने बिन्न एे इन्हों किस तरह से होती है, माझीजिक से बच्चोंस किस तरह से जाते हैं हो पूरी कीपोरी थे बने च्चने और आरेच ब्लड गुप का यह तो यह तीन ओप्सन जो थे तीनों ही अलग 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 अंसर थी वही पहला अंसर इसका बिल्कुल सही था जाता लोगों का बिल्कुल सही भी है नेस्ट कोश्चन पर आगया हूं में वह टिज़ा इंसीडेंस ऑफ बॉंबे फिरीनो टाइपिंग इन बॉंबे सिटी पॉपुलिशन कुछ तो मैंने सिर्फ जनरल कोश्टन डाले थी इसमें बॉंबे सिटी पॉपुलिशन में बॉंबे गुरूप बाले लोग कितने होना ही चाहिए आप लोगों का रिस्पॉस देखूं अगर मैं इस नोगों तो 22 ने इसमें बिल्कुत सग्वल्कुत और पहला और सई है भाई जितनी भी पॉपुलेशन थी उस पॉपुलेशन में जब बॉम्बे ग्रुप बाले लोगों को गिना गया तो जो रेसो निकला है वो यह निकला कि वह साथ हजाए चैन्दी भी नहीं होगा क्यों कि यह फिर इनेटेंस उसी को होगा जिसके माबाप बॉम्बे ब्लड रुप होगे किसी का आगर बॉम्बे ग्रुप ना माप को मा का है ना बच्च पिता का है तो उसके बच्चों का होने का चांस बिलकुल भी नहीं है तो पहला बाला जो आंसर है बिल्कों सही है बहुत ज्यादा थेवरी नहीं इसमें समझने वाली मेम्राइज करने वाले पॉइंट है यह बड़े इंपोटेंट पॉइंट है बड़ा एंपोटेंट टॉपिक है हार एक्जाम में एक कोशन कम से कम ज्यादा कितने आ जाएं इसका कोई भरोसा नहीं है कोविड वाले उनने तो एक सवाथ पास-पास कोशन रखे थे कितने पॉजिटिव हमारे यहां जब अपन दे सब्सक्राइब कोशन में 93 है तो 93 होगा 95 है एक दम एक्कुरेट आसपास बिल्कुल वैल्यू नहीं आएगी यहां पर 90 परसेंट से जरूर थोड़ा बहुत लोग हुए हैं 90 परसेंट से छे लोगों ने 90 परसेंट के दिया बढ़ी देखो नोर्स में अपने 93 तो पड़ा ह बेसिक से फैक्ट है वो बिल्कुल आपको याद होना ही चाहिए आपको बता होना ही चाहिए आपको बता होना ही चाहिए अगले question पर चलता हूँ A person with group O 90 से ज़्यादा लेकिन कम नहीं होगा बहुत बढ़िया जीतन ने लिखाई कि 90 से ज़्यादा तो होगा कम नहीं होता बहुत बढ़िया positive बाले ज़्यादतर लोग होते हैं आज कल तो और थोड़े कम हो गए हैं A person with blood group O कि आप लोग दोट्स के साथ previous paper पढ़ रहा हो कि नहीं पढ़ रहा हो बिलकुत same as it is वहाँ से उठाके मने यहाँ पर डाल दिये बस समाजने के लिए तो theory के लिए वो question में हमारे लिए कापी हैं चौते नमर की question में आप लोगों का जो response था 18 लोगों ने ही इसका सही answer दिया देखो कितना basic question था कितना easy question था इसलिए मैंने इस topic के दो part कर दिये हैं कल अपन इसके deep बाला जो part है वो अपन इसको कल पढ़ेंगे आपके response को देखते हुए तो चौता answer जो है इसका बिलकुल सही answer है जिसका blood group O होगा उसकी RBC की surface पे कोई भी antigen नहीं होगा देखो बड़ा अच्छा question है ये exam के हिसाफ से बड़ा important है इससे मैंने एक image डाली है लेकिन बाद मैं डाली है पहले इसको थोड़ा सा ऐसे discuss कर लेता हूँ मैं A group किसको बोलते हैं पन जिसकी RBC पे A antigen है B group किसको बोलेंगे जिसकी RBC पे B antigen है जो antigen है उसी के आधार पी उसका नाम है अगर A antigen है तो A group B antigen है तो B group अगर दोनों ही antigen है तो अपन उसको A B group बोलेंगे अब दोनों ही antigen नहीं होते तब उसको अपन O group बोलते हैं यही था ब्लड ग्रुप ओ वाले में एंटीजन सर्फेस पर एंटीजन कौन से प्रजेंट होंगे तो भाई ओ वाले ग्रुप में एंटीजन कोई भी प्रजेंट नहीं होगा यह बड़ा बेसिक कोश्चन और बहुत ज़्यादा इंपोटेंट आज की क्लास में जितने भी को मैंने ज्यादा डीब बाले कोश्चन कोई भी बिढ हूए सारे के सारे कोश्चन जो अपन पड़ रहे हैं अभी की क्लास में पर उन्होंने कहा कि एंटीजन एवी होगा एंटीजन बीवी होगा ऐसा नहीं है वह ग्रुप जो होगा उस पर कोई भी एंटीजन नहीं होगा ठीक है बड़ा अच्छा कोश्चन था बिलकोश सिंपल और सरल कोश्चन था इसी सही मिलता जूता एक और कोश्चन देखो ये बहुत अच्छा कोश्चन है वेडी इंपॉर्टेंट कोशन है यह क्ला है लीग निवास चलू पर जंड़ीजन करते टाइम जय चलू रही है है चल रही है ओके चल रही है चल रही है चलो नेक्स कोशन पर आता हूं है एक परसंड ब्लड गुप एबी हैस विच एंटी वॉड़ी इन ही रखो दो अलग अलग तरह के पॉइंट्स है बहुत साज लोगों ने कह दिया चालू है तो कोई दिखते हैं बहुत बढ़ी है चा सिर्फ वही प्रजेंट होगा जो गुरूप है जैसे अपन ने बोला कि कि ए गुरूप किसी का तो ए एंटी जैंट बी ग्रुप मतलब दोनों ही एंटीजन है अब यह कोशन क्या पूछा है कि ग्रुप ए भी ए ग्रुप ए भी ग्रुप है और उसमें सीरम में एंटी बॉड़ी कौन सी प्रिजेंट है यह कोशन मिलता जुलता कोशन है लेकिन हुआ है इस दो जघी ए अब देखो में बिल्कुल व कॉलर चल रहा है कैसे चल रहा है घोर्जों कि इसकी B-antivody, antivody, ulti, just opposite confusion होती, इसमें मेरे कासिक image डाली थी मैंने, चुड़ गई मेरे से, चलो मैंने प्रवाना बाला PPT खोल दिया आप लोगों सामने जिसमें image डाली थी वो चुड़ गया, कोई बात नहीं, ऐसी समझते हुए चलते हैं, देखो A B group का मतलब क्या है? उसमें antigen B A B है और B B है. अगर दोनों ही antigen present हैं इसका मतलब antibody कोई भी नहीं होगा. अगर A antigen होता तो anti-B present होता मतलब A group जो होता है उसमें antibody serum में जो होती है वो anti-B होती है B group में antibody just opposite होगी anti-A अगर group A B है इसका मतलब उसमें कोई भी antibody present नहीं है क्योंकि अगर antigen और antibody कभी भी साथ नहीं रह सकते दोनों एक दूसर के भी just दुस्मन है एक दूसर के दुस्मन मान लो आप antigen और antibody अगर एक साथ मिल गए तो उनमें घमा सांज युद्ध शुरू हो जाता है तो A अगर antigen है तो A का antibody present नहीं होगा B अगर antigen है तो B antibody present नहीं होगा तो भई A B group है तो ग्रुप अपन उसी को बोलते है जिसमें जो antigen present होता है आप group A B है मतलब A antigen भी है और B antigen भी है दोनों ही antigen है इसका मतलब क्या हुआ भाई इनके बिरोध हुआ बिरोधी जो है इनके दुस्मन लोग अपने ब्लड में नहीं रह सकते और इनके दुस्मन कौन है अगर दोनों ही antigen है तो serum में antibody कोई भी होगा ओ ग्रुप अगर होता तो दोनों ही antibody present होते एटी A भी और एटी B भी अगर group A होता तो एटी B present होता अगर group B होता तो एटी A present होता जो जो प्लाजमा में होगी सीरम और प्लाजमा में सिर्फ coagulation factor का different होता है बाकी की जितनी भी चीज़े हैं वो लगवग लगवग सेम यॉंगती है coagulation factor serum में थोड़े काम हो जाते हैं क्योंकि blood जो होता है वो clot होता है तो clot होता है कुछ clotting factor यूज हो जाते हैं ठीक है बाकी जो antigen antibody है या protein के जो molecule है उन्हें बिलकुल डिफ्रेंट नहीं होता है ठीक है एक दो लोग के मैं हाँ कृष्णा ने लिखा है कि सरी यह question नहीं नहीं था तो भाई नहीं से ही डालें मैंने जानगुच के डाल दिये कि आप लोग previous paper पढ़ रहे हो कि नहीं है अगर previous paper के जो मैंने question डाले थे अगर वो पढ़के आपने practice की होती मैंने जानगुच के उनके answer कल notes में आपको नहीं दिये कि आप लोग थोड़ी सी practice करके इनके answer निकाल के देखो मतलब पढ़के देखो तो फिर answer नहीं निकलेगा तो आप उनके answer निकालोगे थोड़ी सी मेनद करोगे तो आपको question यार हो जाएगा तो देखो आप नहीं पड़ा सिर्फ 10 लोग ही इसका answer देपाए तीस में से 20 लोगों का जो answer C है 20 जितने भी है न सभी का answer यह है कि ग्रुप जो A-B होगा उसमें antibody दोनों ही होंगी ऐसा नहीं है भाई नहीं होना I can choose बहुत very very important question है यह group A-B में कोई भी antibody नहीं हो ग्रुप O में दोनों ही antibody ह ठीक है चलो next question पर चलता हूं इसी तरह के question एक्जाम के साब सही है विल्कुल पूरे की पूरे exam के लिए वलके अगले question पर आता हूं blood group थोड़ा deep topic है genetics की कुछ और चीज़ें है वो अपन पढ़ेंगे कल की class में अपन cover करेंगे next question पर आता हूं blood group B वाले में वो एक वोई exam question है एक ही question को मैंने साथ दूबाइ डाल दिया गलती से क्या होगा भई थोड़ी देर पहले मैं थोड़ी समझा रहा था अगर अपन बात करें तो B group है मतलब antigen B है उसमें antigen B है मतलब उसका just opposite वाला antibody present होगा कौन सा present होगा anti-a present होगा उसमें antigen B हुआ इसका मतलब क्या हुआ वो B के साथ agglutinate हो जाएगा ठीक है तो agglutinate ना हो इसलिए जरूरी है कि जो antigen उसका corresponding antibody ना हो just opposite वाला हो जैसे B है तो anti-B sorry B है तो anti-A present होगा आपारे serum में negative blood group में B same होगा क्या सर बहुत बढ़िया question प्रिया ने पूछा है इस तरह की question आप doubt पूछा करो इस तरह की question पूछा करो प्रिया ने देवो कितना अच्छा question कूछा कि सर क्या जो हम आरेच positive और negative करते हैं तो उनमें भी ऐसा होता है कि antibody होंगी मतलब positive बाले में antibody होंगी क्या आरेच blood group system में सिर्फ antigen ही होती है उनकी antibody नहीं होती तो प्रिया का जो doubt है मैं करूँगा आगे चलके देखो यह table थोड़े लेट डल गई बाद में डल गई पहले डलना था इसी table को समझो बड़ी important table है यह क्या है वई इस table में ही पूरे blood group का data है देखो अब अगर group A है group अगर यह है तो उसकी RBC की surface पर होंगे antigen इसलिए उसका नाम अपने ए ग्रूप रखा अगर antigen है मतलब उसकी corresponding antibody उससे जो मिलती जलती मतलब A antibody present उसमें नहीं होगी उसमें just opposite वाली होगी B वाली होगी एंटी भी उसमें present होगी ठीक है अगर group B है तो B में यह table notes में डली है सेम की सेम notes ही मैंने यहां के डाल लिया है B antigen है तो अपन उसको B group बोलेंगे B group में antibody जो होगी वो serum में या plasma में serum भी होगी दोनों एकी बात है plasma में antibody जो होगी वो anti A होगी ठीक है अगर group AB है तो AB group मतलब उसकी RBC की surface पर AB है और BB है दोनों ही antigen present है A antigen B है और B antigen B है अगर दोनों ही antigen present है इसका मतलब antibody एक भी नहीं होगी अगर group O हुगा तो group O होगा तो क्या होगा भई antigen कोई भी present नहीं है उस पे RBC की surface पे RBC की surface पे अगर कोई भी antigen present नहीं है मतलब plasma में या serum में antibody दोनों ही present है anti-AV है और anti-BV है यह table वड़ी important है याद कर ले ना याद करने की जड़ोती नहीं है सिर्फ समझने की जड़ोत है concept अगर आपने दिमाग में बठा लिया तो मेरे question definitely आप सही करके आओगे ठीक है सर में anti को antigen समझ रहा था हाँ देखो यह confusion होती है इस तरह से बबबने कहा कि सर में antigen यहाँ पर जो anti सब्द रहता ना कभी भी लिखा है एंटी का मतलब antigen कभी भी नहीं होता antigen का मतलब हमेशा antibody होता है ना antibody एंटी जन का नाम हमेशा anti जन पूरा लिखा होगा antibody को short form में अपन एंटी एंटी इस तरह से लिखते हैं ठीक है बई चलो next question पर चलते हैं अगला question डी एंटी जन डी एंटी जन जो होता है उसे हम और क्या कह सकते हैं छे नमर की question को मैंने आप लोगों का response नहीं बताया इसमें भी 17 लोगों का ही आंसर तहीं था दोनों में बिल्कुल इंटी जन को हम और क्या बोल सकते हैं वही बड़ा अच्छा question बड़ा सिंपल कोशन और एच बोलते हैं अगर निगेटिव है तो आरेच अच्छा response आप लोगों का रहा कुछ लोग ही इसमें कंफ्यूज हुए है पांच्छे लोग बाकी जाज़तर लोगों ने बिल्कुल सही अंसर दिया टी एंटी जन को हम और एच फेक्टर भी कह सकते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा कोई concept वाली बात नहीं है यहाँ बहुत बढ़ है यह अच्छी बात लिखी है रेखा ने बहुत बढ़ है को इस तरह के message की अगरो तो class प्रांस में इस तीजें include होती जाती है बहुत बढ़ है रेखा ने लिखाई कि एंटी जन को हम एजी करके भी लिख सकते हैं एटी बड़ी को हम एबी करके भी कभी एक्जाम में इस तरह से कोश्चन आए तो उन से आपको नहीं होना है ठीक है बहुत बढ़िया रेखा चलो आगले कोश्चन पर आते हैं बॉम्बे ब्लैड गुरूप इस तरह से कंसीडर करते हैं किस तरह से आएगा बॉम्बे ब्लैड गुप के लिए अलग से हमारे पास एक कोई के तो आती नहीं है अगर किसी के Bombay Blood Group बालों के, अगर हमारे पास RVC है, Poold RVC, तो उनके थुरू अपन Bombay Blood Group detect करते हैं, ठीक है, उनके लिए अलग से Regent Market में available नहीं है, अपन लगाएंगे सिर्फ जो अपने पास Anticira A है, B है या Anticira D है, उससे अपन लगाएंगे तो Bombay Blood Group किसी का है, तो उसका Group क्या आएगा, यह question था, यह चार option आपके सामदे भी है, कि A आएगा, कि O आएगा, कि A भी आएगा, चार option में से दूसरा answer जो था, वो बिलकुल सरी था, Bombay Blood Group को जब भी हम normally अगर test लगाते हैं, तो Group O आएगा, क्यों आएगा, वही उसको भी अपन समझते हैं, देखो, Bombay Blood Group होता क्या है, अपन ने, थियोरी पड़ी थी पर इखास, इमेज डाली है, कि मैंने इसमें एग बार देखता हूं, नहीं डाली, क्या समझी थी अपन ने, Bombay Blood Group को, अपना O group कौन सा होता है, जिसमें A antigen और B antigen नहीं बन पाते हैं, मतलब जिनमें A gene और B gene नहीं होते हैं, जिसमें O gene होता है, हाँ, ये भी NCL, देखो, कुछ इस्ट्रेट को तो याद ही हैं, कि कौन से exam में होना भी चाहिए, कि कौन सा question, कौन से exam में याद आया था, बड़ आपके पास अगर time कम है, जैसे अभी चार महीने का target आप लोगों ने बनाया है, तो चार महीने के target में आपके पढ़ने का जो पूरा concept होना चाहिए, वो ऐसे होना चाहिए, पहले previous paper में कौन सी चीजे हमको पढ़ना है, कौन सी छोड़ना है, पढ़ने के लिए बहुत होता पर चाहिए कर रहा हूं, कौन सी करेंगे अपन और पांच परसेंट एड करें, 90-95% अपने का अपर कर रहे हैं, बॉंबे ब्लड गूप का होता है जिसमें कोई antigen होता ही नहीं है, ना A antigen होगा ना B antigen होगा, और H antigen भी नहीं होगा, ह antigen क्या होता है, जिसमें O gene होता है, तो यह अपना बॉंबे कहलाता है तो अपन जब लगाएगा इसमें आप लोगों का रिस्पॉंस इसमें भी निरास आजनक है पंदरा लोगों का ही सही आंसर है मैं आप किसी का नहीं लूँगा क्योंकि यह अभी तक जितने मतलब आपको खुदी नोटिस करना है कि कितने पानी में हुआ कितनी और आपको तैयारी करना है और लोगों से आपको करना है तो ठीक है मेरी तरफ से जो असेस्मेंट सुरू होगा ना अपन पूरी एक सीरीज चलाएंगे पूरी एक महीने तक हर दिन हंड्रेट कोश्चन आपको मिला करेंगे सितंबर के महीने में तो सितंबर पूरा जो सितंबर होगा ना एक्जाम बाइस पूरा टैस्ट सीरीज चलेगी तो तरह उसमें जो होगा वो मेरी तरफ से सेल्फ असेस्मेंट होगा अगर एक्जाम आ गया तो अगले कोशन पर आते हैं अगला कोशन है इंडिकेटर यूजिर एंटी शिरा बी बहुत अच्छा कोशन है ए से कोशन आ चुका है यहां पर कोशन की से एंटी शिरा जो बी होगा आपको मालूम है एंटी शिरा ए ब्लू कलर का होता है बी जो होता है वो यलू कलर का होता है डी वाला जो होता है वो ट्रांस्पेरेंट होता है पानी की तरह है तो बी वाले में एंटिशेरा जो होता है उसका इंडिकेटर हम कौन सा यूज करते हैं इंडिकेटर में कोई ना कोई एक दाई होती है उस दाई से ताकि हम पैचान सकें गलती ना करें चार ऑप्षन थे और चार ऑप्षन में पहला जो ऑप्षन है एक्री फिलेविन ये इसका बिल्कुत सही बड़ा इंपोर्टेंट कोस्टन है यह एक्री फिलेविन होता है और एक ट्राइपन बिलू उसमें इंडिकेटर यूज़ होता है बिल्कुल सिंपल से पॉइंट 16 लोगों ने इसका सजयांता दे पाए बड़े कंफ्यूज हुए आप लोग देखो बहुत सारी लोग जादा तर लोग जो कंफ्यूज हुए है वो यूसिन यलो उपर आप लोगोंने देखा होगा कि बी लिखा है मतलब यलो कलर का होता है यल तो यूसिन यलो नहीं होता है ये दो आप याद रख लो ए में जो होता है वो ट्राइपेंड ब्लू होता है उसकी बज़े से एंटी शरा ये जो होता है वो ब्लू कलर का होता है बी में एक्री फिलेविन होता है दोनों को याद रखना आप एक्री फिलेविन भी बी के लि इस तो बाम बोड बन बॉड ऑब भड़ा उसमें क्या होंगी टीनों ही एंटी वोड़ी होंगी बहुत बढ़ाएगा चलो कि अगले कुश्शन पर उप है कि दस नमबर ऑगा है कि एंटी एंटी बी एंटी बॉड यूरी देट डाइप ब्लेड़ूप A B और ब्लेड़ूप में हमारे एंटी A और एंटी B वाली एंटी वोडी होगी तो यह जो एंटी वोडी होती हैं यह किस तरह की एंटी वोडी होती है यह हमारा कोश्चन था बड़ा अच्छा कोश्चन था इस तरह की कोश्चन भी एग्राम में आये हैं प्र पर आता है इस तरे का anti-A और anti-b वाली जो anti-body होती ही यह हमारा question था चार तरह के anti-body option में थे इचीम type की होती है यह anti-a और anti-b वाली जो anti-body होती है कैसे याद रखो आ देखो जब अंच तक छीड़ी पढ़ रहे थे तो अपने इक्षी प्रॉबलम को बच्चे का बी है तो भी ना बच्चे को प्रॉबलम होगी क्यों इसा क्यों ए अब भी भले डिफ्रेन्ट हों उन में के ब्लड को ए भी यो ब्लड को जो है वो डिफ्रेन्ट कितना ही हो मदर से प्लेसेंटा में वो प्रोस नहीं हो पाता क्यों उसका रिजन यह है क्योंकि जो एटी एटी इपी आइजी एम टाइप की होती है आइजी आपन पढ़ेंगे माइक्रोवालोजी में थोड़ा समय ने बोगे जबी हुँआ मैं इसका साइज बडब होता है एकशली ईंती हो यूनीट होती ब सेप की होती है एकुडी हाला कि माइक्रोल वाल को बड़ी है इसलिए प्रैसंट को क्रSerio К Ms inch नहीं कर पाती है रहती है बॉनोर रहती सेज़ते सब्सक्राइब कर दीधिक है जो सकती है कि आइगेटेब लेता है थे आपकें सब्सक्राइब मदर नेगेटिव है बच्चा पोजिटिव है तो मदर को प्रोबल्म हो सकती है ऐसा पॉस्यविलिटी हो सकती है तो वो क्यों हो सकती क्योंकि IGG जो रहता है वो placenta को cross कर सकता है याद रखने के लिए मैंने अपने नाम से इसको correlate कर लिया था कि मैं जो हूँ वो हर जागे cross कर सकता हूँ इस तरह से याद करने के लिए कुछ है कुछ आप correlation बनाते रहा करो कुछ मैं थोड़े बहुत डिसकस कर देता हूं कुछ आपकी तरफ से भी आप लोग थुदी और के काइम कैसे को बन रहा है वह आपके उपर डिपेंड कर रहा है डिपेंड करता है अपन चीजा भूलते नहीं है ना जैसे मैंने कोलेशन बना दिया वही मेरा नाम जी है और जी वाले नाम जो रहते हैं वो हर जगे फ्रोस का चाहते हैं चलो अगले कुछ न पर आते हैं कि विच अपलवार्ण कैनओ वी एबीओ रभीस सी एंटीजन प्रीविएस पेपर का ही इस है यह पूछा यह कि चार ओप्शन है औहोंने पूछा इन में से प्रीवियस पेपर का ही गोश्टन है यह इस इसी ने पूछा था यह चार ओप्शन है उन्होंने पूछा कि इन में से कौन है जो एंटीजन नहीं बन सकता विच यह इसी का पेपर आप लोगों ने देखा हुगा तो पहला आंसर जो है वो एकदम सही आंसर है वही क्यों है अब अपने इसको डिसकस कर लेते हैं प्रीवियस पेपर को अपन डिसकस करनी पा रहे हैं थेयोरी में भई एक चीज अपने पड़ी क्या पड़ी आरवी सी के जो एंटीजन होते हैं वो हमेशा कार्बोहड़ेट से ही बनते हैं कार्बोहड़ेट सबिस्टेंस उसमें होना चाहिए अब देखो किसी मॉलिकूल में अगर कार्बोहड़ेट जोड़ा है तो वो आगे चलके प्रोटीन में कंवर्ट हो सकता है आप बाकी के त झान होगा लुप में दो मॉलेकूल यह साद जोड़का फिर प्रोस्टेयक मनाते थे घ्लुकोस और लिपड जोड़ गया तो ग्लाइकोद ग्लॉकॉस और फास्पोरस जोड़ गया और लिपड भी जोड़ गया तो तीनों चीज क्या बना गए हैं ग्लाइकोद देखोगे तीनों में एक चीज तो common है ही ग्लुकोज तीनों में ग्लुकोज है और भाई यही हमारी थियोरी के रही थी तो क्या कह रही थी थियोरी कि भाई कि RBC के उपर जो एंटीजन बनते हैं वो हमिशा कार्वाईडिट सविस्टेंस से ही बनते हैं कार्वाईडिट तो होना ही चाहिए उनमें अगर कार्वाईडिट के लावा कोई चीज हुई तो यहां पर एला उप्सन जो आप देख रहा हो ना वो क्या है क्या नहीं है उसके क्या है हमें ने पता की क्या आंसर है लेकिन हमें पता है कि आजन्द साथा है लुज हो सब्सक्ते लगए टीन जो है टीनों नहीं हो सकते। हैं क्योंकि क्लीनों में ही क्यों स्दुच्च पाइप है मतलब मन चौथा जॉत्हा जर्या Unfortunately है हमारा सही आंसर होगा इसको मैं अपनी मांसा में रिजेक्शन क्राइटिरिया बोलता हूँ यह जो ट्रिक है न आंसर देने की पढ़ने की यह जितना ज्यादा आप जल्दी कवर करोगे टॉपिक को जल्दी याद करोगे आप और जल्दी बड़ा कवड़ा से लिबस भी आप आएंगी तो चलो एक पोल्ड एंटिवोडी भी है सायद अंचाम ने लिखा है कोल्ड एंटिवोडी क्या है वह नहीं वोल्ड एंटिवोडी यह तो सिर्फ नॉर्मली कोश रहे हैं फिर भी एक ब्लड गुरूप टॉपिक एसा है पढ़ा साउन खिक है कोई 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 कोश्चन से गलत हो जाते हैं ति एक अंचार अगला दिसकत पर निम्र का इध्यु गूंग informal तो कि बंदेप का बोल रहा हूं चलो अगल को डिसकस करेंगे अगला कोशन लेते हैं अपन बारवे नमर का इफ परसन है और उसका ग्रूप है ओ दा एच एंटीजन रिमें अन्मोडिफाई यह बिल्कुल सही बात है क्या कह रही लाइन कह रही है कि जिसका ग्रूप ओ है उसका एच होते हैं ही मोडिफाई होकर एंटीजन और बी एंटीजन में होता है और ओ ग्रूप में एच एंटीजन जो होता है वो कंवर्ट वही नहीं पाता यह हमारी लाइन कह रही है लेकिन होता किस वज़े से डू तू दू के बाद उन्होंने ऑप्शन में भई लाइन खाली रख रहते हैं और फिर डिस्कॉस करेंगी थर्ड अंसर हमारा इसमें करेक्ट था ओजीन जो होता है वो रिसेसिक होता है क्या होता है इसको समझ लेते हैं कि एक्चली कि ओ एब और बी एड़ जीन ना जब अपन शुरुआत में पढ़ रहे थे देखो कुछ लोग यहां पे बी नम्मर पे भी कंफूस हुए थे बार बी नम्मर पे आप लोगों का रिस्कॉस बता दू बड़े सबसे ज़्यादा कर्फूस हुए हैं इस कोश्चन में आप लोग सिर्फ 9 लोग ही सही आंसर दे पाए इसका बहुत सारी लोगों ने चौथा दिय बहुत सारी लोगों ने पहला दिया अपन सारे चारे जो उप्सन हैं उनको डिस्कॉस करेंगे पहला कोशन लिखा है कि ओजीन जो है वो डॉमिनेंट होता ही नहीं है कल अपन ने थियोरी पड़ी थी थियोरी में आपको याद होगा मैंने का क्या कहा वही ए और बी ये दो पहलवान है तो ऑको यासा संय और यहीं होता है वह डॉमिनेंट नहीं होता मतलब क्या होता है होता है जिसका प्रभूत जम सके ओल्ड मैन बहुत बड़ी अजय को प्रियान ने लगा दी एक प्रट ऐसे होने चाहिए इस्ट्रेंट ओ मतलब ओल्ड परसन और जो परसन रहता ना उसमें तागत रही होती है और ए और भी मतलब अजय देवगन और भी से कोई यह बन सकता है क्या चलो तो ए और बी जीन जो ह इसको कोई मतलब नहीं काम करने से है मतलब जो आगे रहके काम करते हैं अगे तो जीन जो है वो आलसी आत्मी है बुटा-खुटा है विचार करनी पाता ओल्ड पर्सन है वी से बाहु वले लगा दिया एक दो लोगने और क्या रखा है बोडी लेवल बॉडी बॉबी देवल ऑपके चलो तो अजय देवगन और बॉबी देवल अगर हैं तो ए एंटीजन पाले उप्सन में लिखाते हैं कि ओजीन प्रजेंट होता ही नहीं तो वह एंसा नहीं है अगर वह ग्रूप है तो तीसरा वाला जो आंसर है वो इसका एक ग्रेक्ट आंसर बड़े इसका कॉश्चन में आप लोग इसका कॉंसेप्ट बहुत समझने वाला है ब्लड गूप टॉपिक है बहुत जादा डीप नहीं गया हूँ मैं कल जाओंगा थोड़ा सा डीप लेटिंग बहुत ज्यादा फिर भी नहीं गया हूँ इतना तो होना ही चाहिए बाई जितना नोट्स में डाला है इतना नहीं कर पाए ना तो सोचने वाली बात हो जाएगी आपके है कि भाई एच एंटी जन किसमें सबसे कम हुआ देखो जिसमें एए जीन और बी जीन जितने ज़्यादा होंगे हैज एंटी जन उनमें उतना कम होगा यह ना एग्रूप में भी जीन होगा वी ग्रूप में बी करने वाले कमद कर रहा है दोनों कर बहुंत कर रहा है वसक दोड़ आठ भी fucking बहुति नहीं पाता देखो करद सबसे ज्यादा मात्रा हो पासा अगर अपनों का कमपेडियें करें 4 पर में पा ऊदिए रिखेड इस कि नहीं हो हूँ पा रहा थो यह दुना भी है है सारा का सारा है मौ डिवाई हृ नहीं पारा तो गर्व में सबसे ज्याधा मात्रा में हैं सबसे कम मैं किसमें होगा जिसमें ये दौनों होुगे ॉपी दोनों कर र दोनों ही सब्सक्रा एक है ना लाग को ढूट सबसे कम मात्रा में होगा वो ग्रूप में सबसे ज़्यादा मात्रा में होगा बाकी जो बीच का लेवल है वो इन दोनों का आएगा ए और बी ग्रूप का ठीक है वाई है है अब अब बात करें तो राहूल ने लिखा कि यहाँ पर एभी जो है वो डॉमिनेंट हो गया है और एच जो हो गया वह बहुत बढ़िया चलो इस कोश्चन में वी जेखनू आप लोगों का रिस्पॉंस क्या दे रहे हैं आप लोग दस लोगों ने सही आंसर दिया 30-20 लोगोंने इसां सबसे का मातर में और दोनों का याद रख लो आप छुं खा़ पुरा परसेंटेज ही आप आप आबि न ही करो तो ओजस्टे जादा क्याँ सबसे को जुथ पिएि सबसेड़ पर आंसर अहीं सबसे ज़्यादा व में और सबसे ज़्यादा होता क्या है सर अच्छा जीता अने एक मैसेज लिखा है कि सर जादा कम ज़्यादा क्या होता है उसको आप थोड़ा समझाओ बिल्कुल जीता यह देखो आप एक है मैंने इस इमेज को जड़ा ध्यान से देखो अपने नोड में है यह इंद लिए हैं ऑपर कार्वो हईड़र जो होगा वह उसका प्रिकर्सर हुआ यह कारव हईडर भी सी के उपर जो पार्व हईडर है वह सबसे पहले एच सबस्टेंस में कंवर्ट होता है आए सबिस्टेंज को अपन है एच एंटीजन भी कह सकते हैं यह एच जीन की बज़े से होता है और एच जीन मोस्टली सभी में होगा इसमें नहीं होगा जो गॉंबे बलड गुरूड बाले होती है उनको छोड़कर जितने भी गुरूप हैं सब में है एच जीन प्रेजेंट में होगा ही नहीं अब एक बात क्ल थियोरी में में डिसकस कर रहा था मान लो नो सपोस कि अरबी सींपे 100 मोले breaths को मैं सब समझाने के लिए बता रहा हूं है 100 मोले कुली उसनों होने को तो बहुत सार हूं होंग्य समझाने कली बात कर रहा हूं है मानलो एक और उसके उपर सो कार्वहरेट है, यह सो कार्वहरेट को ऐंडी यह में अगर के ब्लड में एजीन है तो सिर्फ एकी परसन है तो उसके सो कार हट भी कर सर को मूर के पूरे कर सर को कर नहीं कर पाएगा कुछ को तो कर देगा कुछ को नहीं कर पाएगा मान वो समय 70-80 परसेंट गनवेट कर दिए तो कंवर्ण अगर उसने थोड़ीज भी कर दिय dön अन्टिजन बन रहे हैं चाले को कितनी मातरा में हो तो फ़ो रचारक्दू हो वह इया है लेकिन लेकिन आ compose रोब हो ऐबृřम जो होते हों में यह दोनों ही आंटिजन हओंगे यह आंटिजन भी होगा और एच आटिजन भी होगा यह बड़ाव समझ के रखो क्या पाले में A antigen है साह साथ में H antigen भी है क्यों कि RBC के उपर जितने भी कारवाजिट के प्रिककरसर है वो सारे के सारे तो मोडिफाई possibility नहीं है कि सारे के सारे antigen बन जाना जितने बन गया है वह A antigen बन गए जितने नहीं बन पाए है वो H antigen बन गए मतलब कहने को मतलब क्या है मैं short में बोलू A group बाले में A antigen भी होता है और H antigen भी होता है O group बाले में ना A होता है ना B होता है उसमें सिर्फ H antigen होता है तो भाई ओजीन बाले ने ना A convert कर पाया ना B convert कर पाया मतलब RBC पे जितनी कार्वाइड है सारे के सारे H antigen में convert हो गए किसी में अगर दोनों ही जीन है तो अजया देवगन भी काम कर रहा है बोबी देवल भी convert करने का काम कर रहा है तो जितने ज्यादा से ज्यादा precursor antigen में convert हो सकते थे उतने ज्यादा convert होंगे मतलब A antigen और B antigen ज्यादा बनेंगे और A antigen B antigen ज़्यादा बनेंगे तो क्या होगा भाई मान दो 50 A ने बना दिये जीन ने 50 अजय देवगन ने बना दिये 50 बवी देवल ने बना दिये तो बचने ने दिया उन्होंने H antigen को तो सबसे कम मात्रा में H antigen किसमें है जब यह दोनों ही ग्रुप होंगे और यह दोनों में फिर छोटा सा कोश्चन है थोड़ा सा कन्फिजन आप अलग कर लेना सबसे कम कोश्चन देखो अभी जो कोश्चन था में दोबारा खोल देता हूं यहां पर कुश्चन में क्या पूछा था यहाँ पर option में Bombay blood group नहीं था question में पूछा था कि सबसे कम मात्रा में मतलब मात्रा तो है लेकिन कम मात्रा में अगर question यही का यह question में question लिखा होता कि H antigen is absent in blood group H antigen कौन से blood group में absent होता है बिल्कुन होता ही नहीं है अगर होता ही नहीं है तो यह सरफ एक ही तरह का blood group है कौन सा blood group भई अपने देखा भी Bombay blood group यह जो होता है वो Bombay blood group में H antigen हो गई है क्योंकि जो precursor जो अपने देखा था यह precursor है precursor जो होता है वो convert होई नहीं पाता H antigen बड़ अच्छा question है यह exam के साब से बड़ा important था अगले question पर आगया मैं Ashtek of Laptic Seed of Ulex European किसी पेड़ का नाम है Ulex European उसके BG से हम एक ashtek निकालते है BG से उसका पानी निकाल लेते हैं R के निकाल लेते हैं पानी ना बोलकि मैं उसको R के बोलू जारा अच्छा है R के निकाल लेते हैं फिर आम उसको Subgroup के लिए यूज करते हैं Subgroup क्या होता है उसको अपने कल थियोरी में डिसकास किया था Actually जब अपन Bloodgroup लगाते हैं तो Bloodgroup में कुछ पेसेंट लोगों का Group बहुत जल्दी Agglutant हो जाता है कुछ लोगों का बड़ा Slow होता है हमारे डॉक्तर कहते हैं बड़े ध्यानफूर वक्त लगाना थोड़े लंबे टायन ले लेना वही दो मिन्ट जादा ले लेना गलत बंदेना और थोड़ा देख लो क्यों हम बोलते हैं ऐसा क्योंकि कुछ पेसेंट में बहुत जल्दी हो जाता है कुछ ऐसे पेसेंट भी होते हैं जिनमें एगलूटिनेशन जो होती है वो थोड़ी लेट आती है अगर वो लेट आ रही है तो उसके हिसाब से भी फिर अपन ने इसको सब ग्रूप में डिबाइट किया है एबन वालों की जो होती है वो जाहिज आती है एटू वालों का जो थोड़ा लेट आती है एगलूटिनेशन जिना तो उनको डिटेक्ट करने के लिए अपन जो एंटी जन यूज करते हैं वो एक्टिलिए लेक्टिक सीर होते हैं एक पेड जो रहते हैं उनके बीज का एक्सट्राइक्ट oh ईटा हो उसको अपने अटी जन की तरह यूज करते हैं निक्स करके फिर बाद में अपनन खरते हैं एबन के लिए हम डोलीचयस वाइफ नोर 12 के लिए हम में डालीच यहां तो यहां पर लिखा था मतलब यह क्षुन तो नहीं यह अपने एक साथ डोनों की यूज कर लेते हैं एक्षिली लगा दिया एवन में अगर आगई तो एवन गुरुप है अगर एक्षिन में आ गई तो यह तो इस पूस्चन में आप लोगों का रिस्पॉंस देखूँ तो जरूर बहुत अच्छी रही सिर्फ एक या दो लोगों को छोड़कर किसी ने भी A3, A4 नहीं दिया मतलब कम सकम इतना तो आप लोगों ने पढ़ाई है कि A के सब ग्रूप दो होंगे एक A1 और दूसरा A2, A1 जिसमें जल्दी अग्रूटेशन आती है, A2 जिसमें अग्रूटेशन खुरसी लेट आती है, यह क्या है, बागी यह दोनों जो नाम हैं, डाई, डॉलिचस वाइफ लोरस और यूलेक्स यूरोप यह दोनों नाम भी आप याद करने ना, इनके विलि चलो, अगले कोश्चन पर आगया पंदी, वाट इस डू, डी यू, डी यू क्या है, बड़ा अच्छा कोश्चन है यह डी यू, अपने नोर्स में पढ़ा भी है, डी यू का जो डेफिनिशन थी, डी यू का मतलब होता है कि डी एंटी जन जो है उसका बीक एक्स प्रेश बहुत कम दे रहा है, कम भली दे रहा है, लेकिन पॉजिटिव है वो, अगर देखो, इसमें भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, अगर रहा है, तो उसी को यह अपन डी यू कहते हैं, डी यू को डिटेक्ट करने के लिए अपन 20% बूविन एल्मिन, मेरे क् क्यामबा, उसको डिटेक्ट करेंगे, इस कोश्चन में आप लोगों का रिस्पॉंस देखो, 11 लोगों ने सही आंसर दिया, बड़े इसमें मुझे उम्मीद नहीं थी, थोड़ी पढ़ाई करो भाई, मैंने आज के जो कोश्चन रखें, वो बहुत जादा, मतलब जो से वो थोड़ा कम आया, चलो अगली बात, कोई बात नहीं भई, प्रेक्टिस करते चलो, आप पढ़ाई करते रहो, टाइम थोड़ा सा और बढ़ाओ, अगर आप छोटी मोटी जॉप कर रहे हो, छोटी मोटी कोई नौकरी कर रहा है, पांच-छे जारती तो छोड़ो नौ स्कूरी है, आप ज्यादा से ज्यादा टाइम दे सको, ज्यादा से ज्यादा ट्री का यूज कर सको, ज्यादा से ज्यादा इसमार्ड टेक्निक में आपको बताता ही हूं, कograf такие सा चे मूझे अिस परना है, अगला कोशें है, डी-उ पॉजिटिव डॉनर इस कंसीडर्ड एड अगर कोई डॉनर डी उ पॉजिटिव है मतलब जब हमने जब उसका ग्रूप लगाए था तो आरेच एंटी सराजाव से जब हम लगाए तो बहुत जल्दी तो नहीं आया लेकिन जब हमने 20 परसेंट गोविन एलून उसमें एड किया फिर लगाए तो फिर वो पॉजिटिव में बड़ा रोल क्ले करता है ये डी उ पॉजिटिव अगर कोई डॉनर है तो उसे हम कौन से डॉनर की तरह जीट करेंगे उसको हम आरेच पॉजिटिव मानेंगे तो वह एक चीज है डी उ में एंटीजन तो है भले कम मात्रा में है अगर एंटीजन थोड़े बहुत भी है मैं बोल रहा हूँ 20% है अगर 20% भी होगे तो भी नेगेटिव बाले को अगर चड़ा दिया तो वह एंटीजन जो होंगे वह क्या कर देंगे एगलूटिनिट कर देंगे तो उसको हमेशा अपन ड्यू जो पॉजिटिव रहता है उसको हमेशा आरेच पॉजिटिव डॉनर मानते हैं अपन यह मान के चलते हैं कि उसमें एंटीजन हैं कितने हैं कितने नहीं हैं उससे अपन को मतलब नहीं है अपन ने तो उसको जब भी डॉनर की तरह अपन उसको ट्रीट करेंगे मतलब उसका ब्लेड चड़ाएंगे अपन पॉसितिव बाले का झब भी ब्लेड को चड़ाइंगे जब भी ब्लेट चड़ाएंगे नेगेटिव बाले को कभी भी अपन दिव कोस्टिवर का ब्लेड नहीं चड़ा सकते थीक है बड़ा अच्छा रिस्पोस रहा इस कोश्चन में आप लोगों का यह चीज तो आपको समझ में आगई भई दीव पॉजिटिव मतलब आरेच पॉजिटिव को भी अपन मानेंगे पुछ लोग इसमें ने आरेच नेगेटिव बोल दिय लिस्ट का अपन यूज कहां करते हैं मैं आप को लिस्ट का यूज कहां करते हैं यह हमारा कोश्टन था यह एक्षुली जब हम जेल के कार्ड मेथड से अगर हम ब्लड रूप लगा रहे हैं तो उसके अंदर यह जो सॉलुशन रहता है वो प्रजेंट होता है बाकि अपनी स्लैड वाली मेथड है इसमें पर सिर्फ नॉर्मल यूज सरेंगी ज्यादे कुछ नहीं रहता जेल वाली कार्ड कैसे होते हैं मैं थोड़ा सा एक बाट इमेज आपको दिखा दूँ ब्लेड बैंग में कभी आप जाना यह ब्लड रूप की सबसे अच्छी मेथड मानी जाती है सबसे एक्विरिट मानी जाती है इसमें पर ज आपने पर बात करेंगे तो बो डिस्क्रिपैल्सी ना हो स्लाइट से अच्छी ज्यादा में यह मानते हैं कि जेल काज में था जो पहले से एड़ रहता है एक तो जो अलाबा उसमें यह लिस्स वालुशन उसमें पर प्र अपन जब लगाते हैं काट तो इस तरह से जिसका पॉसर्टाइव ते उपर उपर आजाता है जिसमें नहीं होती हो नीचे बैढ़ जाता है अब लोगों ने देखते हों तो कभी कोई भी ब्लड जाना है यह मिली जाएगा आपको जासे खुए मैं अब तर गजित्ते भी कोश्टन थे उसमें सबसे ज्यादा इसी कोश कोई बात नहीं पड़ा है तो अपने जेल कार्ट से अपन ब्लड गूप लगाएंगे तो उसमें लिस्क का यूज होता है लिस्क मतलब लो आयोनिक इस्टेंट सॉलुशन इसको आप सोड़ा सा और पढ़ लेना अपन कोसेश करेंगे कि अपन इसको और समझ लेंगे चलो बनाम किया है प्रैक्स की है 100% लोगों ने देश्ट देखा हूगा बड़ी अच्छी मेतन अगला कॉशन है हमारा और अटी आप होती है जलो चलो और अएक कॉश्ण देखो बड़ादा बीप कोस्शं था अग उड़ा शिया ये ये क्या है इसका मतलब क्या है और इस नॉल मतलब बिल्कुल ही नहीं अब बिल्कुल ही नहीं है मतलब एसेंट तो वह सब्द से ही कोई बी एस गाइब संद्रिव में दूब तो पांच तरह के यह होते हैं अगर उनमें पांचों में से कोई भी प्रजेंट नहीं है तो उसको अपन एक सांथ बोलते हैं आरेच निल सुनॉम तो तीसरा वाला जो आंसर था वो इसमें एक दम करेक्ट आंसर था तो इसमें जरूर आप थोड़ा थोड़ा 15 लोगों नहीं सही आंसर दिया है इसका लेकिन बिल्कुल यह को कोश्चन से थोड़ा बहुत मिलता है जुलता भी था नहीं होता है ना एपसेड ठीक है बागी अपन कल थोड़ा और इसको डिसकस करेंगे आरेच एंटीजन कौन-कौन से होते हैं थोड़ा और अपन कल उनकी सेश्विटी कितनी होती है क्या होती है अपन कल बात करेंगे चलो एक को नेक्स कोशन है हमारा आरेच एंटीवडी है शुटिवल टाइटर नोट्स में है इंक्लूड यह बड़ा च्छा कोशन है इंपोर्टेंट कोशन की केटिगरी में है हम जो आरेच एंटीवडी लगाते हैं उनका टाइटर हमेशा वन इस्टू वन टइन्टीवडी एट का तो होना ही चाहिए यह हमारे नोट्स में इंक्लूड है वही इना तो इसमें कोई अलग से थेओरी नहीं है याद करना है याद करना है एंटी सिरा में आरेच वाले जो एंटी सिरा होगा उसका टाइटर वन चलो एक दो कोश्चन और है उनको भी डिस्कॉस करें का डैडैस सॉलूशन यूस्ट फॉर डिटर्मेशन ऑफ दी यू एक कोशन एक मैसेज है इस कोश्चन में अलग ही दिख रहा है थ्री ऑप्शन एक जैसे ही ऑप्शन है सिंगल एक अच्छा तो के अच्छा कोश्चन है कि यूज करते हैं और यह तो मैं डिसका करी चुका भी पहले ही डियू जब भी हम लगाएंगे तो इसका अपन यूज करते हैं ट्यू टेस्ट का पता करते हैं इसमें अठारा लोगों के यह आंसर है जितना रिस्कॉंस रावी लगवग 15 से अठारा 15 सूला लोगों ने बहुत अच्छा आंसर दिये है और एच निगेटिव इंडिविजल और एच किसी का निगेटिव है य यह कोशन है ना यह प्रिया ने एक मैसेंज में निखा था तो मैंने उसको डिसक्राशन करने के लिए मैंने कोशन डाला था देखो यही बात आ रही थी हमारी एबी यह ब्लड़कुप है तो उसके अगेस्ट में हैं एंटिवडी आरेच वाला जो प्लड़कुप रहता है यह चीज भी पत रुप में चलती है और यह तो 25 होगी इस तरह से आपने पड़ा आरेच मैं इसा नहीं है वाई तो ना तो लिग होगी हिर और देफिर एंटि अगर एंटिर handful और है पेस्ट को इंक्लूट करेंगी। है कि पॉस्टी में ज्यादा इसको दिसक्स किया है। पॉसिवल फिनोटाइफिंग और ग्रुप ए मदर ग्रुप भी फादर। मा किसी की ए पॉजिटिव सब्स नहीं बोलूँ हमाँ है। मा किसी की है वो A ग्रूप की है फादर जो है वो B ग्रूप के हैं तो उनके बच्चे कौन-कौन से हो सकते हैं बड़ा अच्छा कोशन है बड़ा इंपोटेंट कोशन है यह जेनिटिक्स का इन्हेरिटेंस किस तरह से होता है ब्लड गूप का यह इसके लिए अपने एक टेव बड़ा अब वह सकता है यह कैसे होता है अपने इसको थोड़ा और डीपली समझ लेंगे पहले यह एक टेवल आप देखिंगे और मैं थोड़ा और समझाते हुए आपको चलता हूं यह टेविल के त्रूप आपको याद रखना है एक ग्रूप अगर मां का है आप या जई जब हैटब आप मिलाएंगे तो चारहों वो ए भी और ए वी चारहनी possibility बनती है उस्पसे कम possibility बनाई आ ना ना तो ए होगा ना भी होगा ना ये भी होगा कभी भी ना सबसे कम possibility जब दोनों के सेम हो सबसे ज़्यादा possibility जब दोनों के different है तो नों के अलग है तो इसको और समझते हैं पन क्यों है ऐसा क्यों होगा एसा इसलिए क्योंकि A group जो है उसमें A antigen भी है H antigen भी है B group जो है उसमें B antigen भी है और H antigen भी है अगर उनके बच्चे हुए तो ऐसा possibility है कि इसका सिर्फ A antigen गया बच्चे में इसका H antigen चला गया तो बच्चा जो होगा वो ए ग्रुप का होगा जैस्ट अपोजिट कर लो आपन जैसे कि मनलब इसका अगर B वाले का B antigen गया ए वाले का लिकिन H antigen जब भी जाएगा तो उससे ग्रुप और नहीं बने ओ भी बन सकता है अगर इसका H antigen गया इसका B antigen गया तो बच्चा जो होगा वो भी ग्रुप का होगा अब यसी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इसका A antigen चला गया इसका B antigen चला गया तो बच्चों में एक जीन गया इसका A जीन गया इसका B जीन गया तो बच्चों जो होगे वो A भी ग्रुप बाले होंगे मतलब उनमें दोनों ही गया A antigen चला गया उसमें A B antigen चला गया दोनों ही जीन चले गया मतलब उनके बच्चे जो होंगे वो A B ग्रुप बाले होंगे अब एक पॉसिबिलिटी और बन गया अगर एक ग्रुप बाले में दोनों जीन हैं A जीन भी है और H जीन भी है A गया ना B गया तो ऐसे जो बच्चे होंगे वो O ग्रुप बाले होंगे मतलब अगर mother और father दोनों कुछ इस तरह से है कि A है एक है A ग्रुप दूसरा है B ग्रुप तो उनकी बच्चों की possibility सबसे ज़्यादा होगी ठीक है और O अगर दोनों के है तो सबसे कम possibility होगी और बा मतलब दिमांक लगाना है आपको कि किस तरह से हो सकता है अपने दिमाग में एक चीज बिठाओ कि किसी का A ग्रुप है तो उसमें दोनों और किसी का B किसी का B ग्रुप concern भेए और I एय चेंटी जान सिर्फ A-B में नहीं होगा ठीक है तो A-B गृप बाले में अगर हुआ मानलो ये V अगर दोनों ही मां मतरव ओ फाधर दोनों ही अगर एक भी घुरूप बाले हैं तो उनमें ओ ग्रुप कभी भी नहीं बनेगा क्योंकि दोनों में ओजीन ना मतर्व में ना ही पाधर है ठीक है चलो तो इतने ही कोश्चन मैंने डाले थे एक दो लोगों के मैसेज आया है मैं उनको देख लेता हूं जोती पर साथ ने लिखा कि सरा अगर मदर ए पॉजिटिव है फादर बी पॉजिटिव यही तो कोश्चन था जोती यही तो सहम कोश्चन था कि मदर ए है फादर है मेरे खाल से जश्ट मदर और फादर दोनों अगर अलग अलग है तो उनमें सारी पॉसिविटी यह ओ भी हो सकता ए भी हो सकता भी हो सकता ठीक है यही सेम कोशन था जो आप लोगों ने आपने मैसेज से पूसाइज होती है सर अगर किसी का नेगेटिव हुआ तो कैसे होगा एक सवरब का मैसेज है सवरब अगर नेगेटिव हुआ है तो अगर फादर पॉसिटिव है मदर नेगेटिव है तो बच्चे में पॉसिविटी है कि वो नेगेटिव भी हो सकता है अगर दोनों ही नेगेटिव है तो फिर बच्चा जो होगा वो नेगेटिव होगा दोनों ही पॉजिटिटिव हैं तो बच्चा जो होता है वो मोज़की पॉजिटिटिव होता हुआ हुआ है चलो तो मैं आप लोगों के माइक यहां से ओन कर रहा हूं और कोई डाउट है तो आप अपने माईक बी ऑन कर सकते हैं अध्रवाइस मेसेज के सुनु करते हों तो बड़ी चिकल्लस हो जाती ही कुछ लोगों के बरतनों की आवाई है चलो माइक मैंने ओन कर दिये हैं आप अपने माइक को ओन करके कोशन पूछ सकते हैं या फिर अपने मैसेज के थ्रू भी उसी रहे आप अशी के आ रही हो यह इस टॉपिक में बहुत कन्फुजन हो रहा है जो कि मुझा तॉपिक कन्फुजन वाला है नहीं कोंजेप्ट वाला है थोड़ी से कॉंजेप्ट है थोड़े समझ दो आप पढ़के तेविल में कंफुजन नहीं होना चाहिए निसाफ कल की क्लास में अपने इसको एक बार रिवायस कर लेंगे तेविल को यह इन है अग्यटेज़ सब्सक्राइब समझने वाला टॉपिक है जी तर नेविन को सिल्दा चलो कि अधारा नंबर कोश्चन बिता दो रानी ने कहा जिनों ब्लेडवेंग में ब्रक्तिया है उनके लिए तो बहुत जिसी है जिन्हों ने ब्लेडवेंग में काम किया है तो मैं जब यह पढ़ा रहा था शिवरी तो उस टायर पे मैंने यहीं चीज बोली कि वही में आगां काम नहीं किया है तो कभी आप थोड़े दिन गुजार के आओ तो जादा वेस्ट है एक ठर नमर के लिए रानी ने पूछा कि तर इसको एक बार समझा दो रानी बड़ा सिंपल सा आप तो याद रखना है आपको जो होती है अब यह क्या होता है यह क्या होता है यह अपने जो एंटी बॉडी होती है अपनी बॉडी के अंदर वह पांच टाइप की हो सकती है इस तरह से पांच तरकी होती है पांचां का साइज अलग अलग होता है और भी बहुत सारे में कितना बन ला है वह सारी पॉइंट्स है वह माइक्र इम्मिनलोजी में अपने पढ़ेंगे बस फिलाल अभी अपने एक कोश्चन रखाता तो इतना आप समझ दो कि आई जी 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 जा रहता होँ छोटे साइज की एंटि वोडी हैं मंवार है और आई जी पॉजिटिव है तो इसमें आटी वाडी प्रिजेंट होगी तो वो एंटी वाडी इसके होगी बच्चे की बॉदी में चली जाएगी पॉसिबिटी है जाने है चलो और कोई डाउट रहेगा तो अपन कल भी सिस्टम से अपन कल भी कुछ ठीवर पढ़ेंगी और डिसक्रस करेंगी ठीक है चलो इस्टुएंट देखो तीस इस्टुएंट तो जैसे ही डाउट सेशन शुरू हुआ तुरंत गाया बोजाते हैं च ब्राइब तो फ़ेशएंगी अपनी किसी का माय कौन हो रहा था वाई जैहन एंगाय ने कुट नाएट रोके अगैशन जैहन था गायद नाएट कुट नाएट कुट नाएट छैएंगाय यृवट रोट siya कॉट नाएट कॉट नैएट नाएट कॉन